तो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Target Board में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग देखेंगे सामाजिक विज्ञान के क्वेश्चन पेपर को जो 2019 के Bihar Board के एग्जाम में पूछे गए थे। यानी कि 2019 के Bihar Board के एग्जाम में social science में जितने सारे भी प्रश्न पूछे गए थे, सारे प्रश्न का सोल्यूशन हम आपको बताएंगे। हम क्वेश्चन पेपर देख रहे थे 2019 का, इसमें जितने सारे भी क्वेश्चन दिए गए हैं सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, इसलिए बहुत अधिक संभावना है कि आपके एग्जाम के लिए भी 2019 के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इसलिए आप लोग जरूर सारे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। ऐसे भी आप लोग जानते हैं कि प्रीवियस ईयर से क्वेश्चन पूछा जाता है, हम आपको बार बार बोलते रहते हैं। तो चलिए हम लोग बारी बारी से एक एक क्वेश्चन को देखेंगे और सारे क्वेश्चन का जवाब हम आपको बहुत ही सरल भाषा में बहुत ही बारीकी से समझा करके बताएंगे। तो यदि आप लोग चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए हम लोग पहले नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। यदि आप लोग क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो नीचे लाइव चैट या कमेंट में आप लोग बताते चलिएगा कि कौन से प्रश्न का कौन सा उत्तर सही होगा। तो पहला नंबर क्वेश्चन से हम लोग शुरू करेंगे। तो पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था, बताइए। पहला नंबर क्वेश्चन, कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी में कि फ्रांस में कि इंग्लैंड में कि पोलैंड में? बताइए पहला का कौन सा जवाब सही होगा। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, कार्ल मार्क्स का जन्म हुआ था जर्मनी में, पहला का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स का जन्म जर्मनी में हुआ था। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन, जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ? बताइए दूसरा नंबर, जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ था? 1988 में, 1990 में, उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ इक्यानवे में? बताइए दूसरा का कौन सा ऑप्शन सही होगा। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है यह वाला भी, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में लागू हुआ था, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जवाहर रोजगार योजना कब लागू हुआ? तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, बी नंबर ऑप्शन। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन, हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? बताइए तीसरा नंबर, हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन किसने आरंभ किया था? तीसरा का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ध्यान रखिएगा तीसरा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हिंदुस्तान रिव्यू का प्रकाशन शुरू किया था रामकृष्ण वर्मा ने। किसने? रामकृष्ण वर्मा ने, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, चौथा नंबर क्वेश्चन। तो क्वेश्चन कह रहा है कि पीतल बनाया जाता है, बताइए कि पीतल कौन कौन से धातुओं से मिलकर के बनाया जाता है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा पीतल तांबा और जस्ता से मिलकर के बनता है। पीतल तांबा और जस्ता से मिलकर के बनता है, यानी कि सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। पीतल का बर्तन सभी के घरों में रहता है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा तांबा और जस्ता से मिलकर के पीतल बनता है। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि मंदार हिल किस जिले में स्थित है? बताइए मंदार हिल किस जिले में स्थित है? मुंगेर की, बांका की, भागलपुर की, बक्सर। पांचवा का कौन सा जवाब सही होगा?
मंदार हिल, तो आप लोग ध्यान रखिएगा मंदार हिल कहाँ में है? बांका में है। पांचवा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, बिहार में ही है, मंदार हिल बांका में है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन, काली मिट्टी किसके लिए उपयुक्त होती है? बताइए कौन से फसल के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है? कपास के लिए कि लीची के लिए कि बाजरा के लिए कि गेहूं के लिए? बताइए छठा नंबर क्वेश्चन, काली मिट्टी किसके लिए उपयुक्त होती है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा काली मिट्टी उपयुक्त होती है कपास के लिए। छठा का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, काली मिट्टी कपास के लिए सबसे अधिक उपयुक्त होती है। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। कुल 40 क्वेश्चन है, आप लोग 400 क्वेश्चन को देख लीजिएगा। 40 क्वेश्चन पूछे गए थे 2019 के सोशल साइंस के एग्जाम में, क्योंकि 80 नंबर का यह परीक्षा होता है, 20 नंबर का तो प्रैक्टिकल ही रहता है। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन विदेशी ब्रांड नहीं है? देखिए यहाँ पर चार कार का ब्रांड दिया हुआ है, हुंडई कार, फोर्ड, टोयोटा और टाटा, और पूछ रहा है कि इसमें से कौन है जो कि विदेशी ब्रांड नहीं है। तो आप सभी लोग जानते होंगे कि इंडियन कंपनी है जो कि टाटा है, टाटा इंडियन कंपनी है जिसकी स्थापना कौन किए थे? जमशेद जी टाटा किए थे, लेकिन अभी इसके वर्तमान मालिक कौन है? रतन टाटा है, आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन, 1977 की लोकसभा के चुनाव में किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला था? बताइए 1977 की लोकसभा के चुनाव में किस दल को स्पष्ट बहुमत मिला था? तो उस समय यानी कि 1977 में जनता पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिला था। 1977 का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जनता पार्टी को। भारतीय जनता पार्टी मत कर दीजिएगा, सिर्फ जनता पार्टी को। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन, दाल किस पौष्टिक अंश का स्रोत है? यानी कि दाल में सबसे अधिक कौन सा चीज पाया जाता है? कार्बोहाइड्रेट की, विटामिन डी की, वसा की, प्रोटीन। तो काफी कॉमन क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है, आप सभी लोग जानते होंगे कि दाल में प्रोटीन पाया जाता है। नौवां का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सी प्राथमिक ऊर्जा नहीं है? बताइए दसवां नंबर, इनमें से कौन सी प्राथमिक ऊर्जा नहीं है? कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा? कौन सी प्राथमिक ऊर्जा नहीं है? तो यहाँ पर प्राकृतिक गैस हो जाएगा, विद्युत है, पेट्रोलियम है और कोयला है। तो देखिए प्राकृतिक गैस प्राथमिक ऊर्जा है, पेट्रोलियम भी है, कोयला भी है, लेकिन विद्युत नहीं है। दसवां का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। प्राथमिक ऊर्जा कौन नहीं है? तो विद्युत हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, दसवां का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित था? बताइए लिच्छवी गणतंत्र भारत के किस राज्य में अवस्थित था? तो आप लोग ध्यान रखिएगा लिच्छवी गणतंत्र भारत के बिहार में ही अवस्थित था। ग्यारह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। लिच्छवी गणतंत्र कहाँ अवस्थित था? तो बिहार राज्य में ही। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की? बताइए गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष की? तो देखिए बहुत जगह किताब में 1916 भी लिखा हुआ मिलता है, लेकिन इसका सही जवाब होगा 1915। जब गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से लौट करके आए थे तो 1915 ईस्वी में साबरमती आश्रम का वह निर्माण किए थे, उनके लिए साबर साबरमती आश्रम बनाया गया था, ठीक है, जिसको कि सत्याग्रह आश्रम भी बोलते हैं। साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ है, इसलिए उसको साबरमती आश्रम बोलते हैं, ऐसे उसका नाम सत्याग्रह आश्रम रखा गया था। तो ध्यान रखिएगा, गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में किए थे। चलिए अब देखेंगे तेरह नंबर क्वेश्चन, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? बताइए, कागज का आविष्कार किस देश में हुआ? चीन की, जापान की, जर्मनी की, रोम? बताइए कौन सा जवाब होगा तेरह नंबर क्वेश्चन का। तो ध्यान रखिएगा, कागज चाइनीज है, ठीक है। कागज का आविष्कार सबसे पहले कहाँ हुआ था? चीन में हुआ था, ध्यान रखिएगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन, नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? बताइए, नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ध्यान रखिएगा, नेपा नगर अखबारी कागज के लिए, जिससे कि अखबार बनाया जाता है, पेपर बोलते हैं, न्यूज़पेपर, उसके कागज के लिए नेपा नगर प्रसिद्ध है। चौदह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, नेपा नगर अखबारी कागज के लिए प्रसिद्ध है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, यंग यूरोप की संस्थापक कौन था? बताइए, यंग यूरोप का संस्थापक कौन था? यहाँ पर पहले से जो टिक लगा हुआ है इस पर आप लोग बिल्कुल ध्यान मत दीजिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर गलत है, उसमें टिक लगाया हुआ है, क्योंकि यह टिक हमारे द्वारा नहीं बल्कि स्टूडेंट के द्वारा लगाया गया है जो एग्जाम में परीक्षा में परीक्षा दे रहे थे, तो उन्हीं का द्वारा लगाया गया है जो कि गलत भी है। चलिए बताइए पंद्रह नंबर, यंग यूरोप की संस्थापक कौन था? यंग यूरोप का संस्थापक कौन था बताइए। तो आपको हम बताए थे कि यंग यूरोप का और यंग इटली का दोनों का संस्थापक कौन था? मेजनी था, यानी कि पंद्रह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, यंग यूरोप का संस्थापक मेजनी था। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन बताइए, काफी आसान क्वेश्चन है, काफी महत्वपूर्ण भी है। ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? बताइए, ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? सोलह का कौन सा आंसर सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ग्राम कचहरी का प्रधान सरपंच होता है, बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्राम कचहरी का प्रधान कौन होता है? सरपंच होता है। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन, मानव पूंजी के प्रमुख घटक क्या है? बताइए, मानव पूंजी के प्रमुख घटक कहने का मतलब कि मानव के पास क्या-क्या रहना चाहिए ताकि उसको पैसा आएगा, ताकि वह पैसा कमा सकता है। तो सबसे पहले तो मानव के पास ज्ञान रहना चाहिए, तभी वह पैसा कमा सकता है, बिना ज्ञान का कोई एक रुपया नहीं कमाएगा। चलिए उसके अलावा अनुभव भी रहना चाहिए, अगर आपको ज़्यादा पैसा कमाना है तो आपके पास ज़्यादा अनुभव भी रहना चाहिए। उसके अलावा कौशल भी रहना चाहिए। कौशल कहने का मतलब होता है कि आपको काम करने अच्छे तरीके से आना चाहिए। तो कहने का मतलब कि मानव पूंजी के प्रमुख घटक क्या-क्या हो जाएंगे? ज्ञान भी हो जाएगा, अनुभव भी हो जाएगा और कौशल भी हो जाएगा, इसलिए इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था? कहने का मतलब इस क्वेश्चन को इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि बिहार से झारखंड अलग कब हुआ था, क्योंकि झारखंड तो बिहार से अलग हुआ था। तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था, तो बताइए झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था, कौन सा ऑप्शन सही होगा अठारह नंबर क्वेश्चन का? तो आप लोग ध्यान रखिएगा पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को, यानी कि बिहार से झारखंड अलग राज्य बन गया था, अलग राज्य का दर्जा झारखंड को पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को दे दिया गया था। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई? बताइए अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था, तो उन्नीस सौ उन्नीस कहने का मतलब कि बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक संगठन की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में। देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ तेईस बच्चा मारा था, डी नंबर ऑप्शन मारा था, जो कि बिल्कुल गलत है, उसका उसका जरूर गलत हुआ होगा। चलिए बी नंबर ऑप्शन सही होगा उन्नीस सौ उन्नीस। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? बताइए, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? क्रॉम्पटन की, जेम्स हारग्रीव्स की, जॉन के की, हम्फ्री डेवी। बताइए बीस का कौन सा जवाब सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, सेफ्टी लैंप का आविष्कार किसने किया था? हम्फ्री डेवी। हमेशा हम जब टेस्ट लेते हैं सुबह में लाइव टेस्ट, उसमें यह सारे क्वेश्चन हम पूछते रहते हैं, इसलिए हम आपको बोलते हैं कि मेरा एक क्लास में मिस इसलिए हम आपको बोलते हैं कि मेरा एक क्लास भी आप लोग मिस मत करिए, हर एक क्लास को देखिए, हर एक वीडियो को देखिए। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन बीसवां बता दिए कि सेफ्टी लैंप का आविष्कार हम्फ्री डेवी किया था। इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप कब आया था? भारत में सबसे अधिक विनाशकारी भूकंप कब आया था, जो कि भारत के अलावा नेपाल में भी आया था। तो भारत और नेपाल दोनों का हम लोग कह सकते हैं कि भारत और नेपाल में अत्यंत विनाशकारी भूकंप कब आया था। अगर नेपाल भी रहेगा तो भी आपको सेम आंसर होगा, भारत भी रहेगा तो सेम आंसर होगा, और भारत और नेपाल दोनों भी रहेगा तो सेम ही आंसर होगा। चलिए, तो भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप कब आया था, इसका कौन सा आंसर सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में भारत में अत्यंत विनाशकारी भूकंप आया था। अगर पूछेगा कि नेपाल में कब आया था तो नेपाल का भी उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी ही हो जाएगा। अब चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? बताइए, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? आप लोग ध्यान रखिएगा, ईस्वी सन, आप लोग तारीख याद रख, आप लोग तारीख ध्यान से याद रखिएगा। भारत में योजना आयोग का गठन कब किया गया था? पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास ईस्वी को। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास ईस्वी को भारत में योजना आयोग का गठन किया गया था। बाईस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। चलिए तेईसवां नंबर, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? बताइए, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? मुंबई की, कोलकाता की, चेन्नई की, कांडला। बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा तेईस नंबर का? तो आप लोग ध्यान रखिएगा, मुंबई बंदरगाह सबसे बड़ा बंदरगाह है, तेईस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? तो मुंबई है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? बताइए, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है? चौबीस नंबर क्वेश्चन। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यह कथन अब्राहम लिंकन का है। चौबीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। लोकतंत्र जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन है, यह कथन अब्राहम लिंकन का है। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन, नरेगा के अंतर्गत ग्रामीण मजदूरों को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की व्यवस्था है, जिसको कि मनरेगा बोलते हैं, महात्मा गांधी रोजगार गारंटी योजना वाला। तो उसमें कह रहा है कि मजदूरों को साल में कम से कम कितने दिनों के लिए रोजगार देने की बात सरकार करती है, कितने दिनों की रोजगार देने की व्यवस्था है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, साल में तीन सौ पैंसठ दिन होता है। तो सरकार का कहना है कि मनरेगा के अंतर्गत यानी कि नरेगा के अंतर्गत हम मजदूरों को साल में कम से कम तीन सौ दिन में सौ दिन हम उसको रोजगार देंगे, ठीक है। तो 25 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। यानी कि सरकार के पास काम रहे या न रहे, सौ दिन का रोजगार उसको हर हाल में देगा, साल में, साल में सौ दिन के लिए उसको काम पर जरूर रखेगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? काफी आसान क्वेश्चन है, बताइए। भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह क्या है? तो भारतीय जनता पार्टी का चुनाव चिन्ह कमल का फूल है। अगर आपसे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पूछा जाए कि र-, कि कांग्रेस का चुनाव चिन्ह क्या है तो पंजा छाप हो जाएगा। जदयू का पूछा जाए कि जदयू का चुनाव चिन्ह क्या है तो जदयू का क्या हो जाएगा? तो आप सभी लोग जानते होंगे कि जदयू का तीर चुनाव चिन्ह है। उसके अलावा अगर राजद का पूछा जाए तो राजद का लालटेन हो जाएगा। आप लोग चुनाव चिन्ह ध्यान रखिएगा, कम से कम चार चुनाव चिन्ह, कांग्रेस, बीजेपी, जेडीयू और राजद का, यही चार में से कोई पूछा जाता है। चलिए 27 नंबर क्वेश्चन, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? बताइए। 27वां नंबर काफी महत्वपूर्ण है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? तो आप लोग ध्यान रखिएगा कौन सा ऑप्शन सही होगा, राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज की स्थापना कौन किए थे? राजा राम मोहन राय किए थे। 27 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है बताइए? एन एच टू है कि एन एच फाइव है कि एन एच थ्री है कि एन एच सेवन है? तो आप लोग ध्यान रखिएगा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन है, N H seven, national highway seven है, ठीक है, आप लोग ध्यान रखिएगा। इनमें से कौन सा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है? तो राजमार्ग संख्या सेवन। अगर कहीं कहीं पर एन एच सेवन लिखा हुआ रहेगा तो वो भी दे दीजिएगा, नेशनल हाईवे सेवन रहेगा तो वो भी दे दीजिएगा, सब उसका इंग्लिश शब्द होता है। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन, भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया था? बताइए, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत सरकार ने सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया था? उनतीस नंबर क्वेश्चन, तो आप लोग ध्यान रखिएगा उनतीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। 2005 ईस्वी में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था, उनतीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 ईस्वी में। अब तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? बताइए। तो बताइए किस उद्देश्य से बनाया गया था? तो आप लोग ध्यान रखिएगा उसमें अनाज रखने के लिए गोलघर को बनाया गया था, क्योंकि उसमें अनाज को भंडारित किया जाए, अनाज को संरक्षित किया जाए। बहुत सारा अनाज उसमें एक बार में रखा जा सकता है। कुछ ऐसा कहते हैं, हमको पूरा स्पष्ट याद नहीं है कि अगर एक बार गोल घर को भर दिया जाए तो दो बार या तीन बार पूरा बिहार बैठ के खा सकता है। इस प्रकार का कुछ कहावत है, हम इस पर पूरा कन्फर्म नहीं है, लेकिन इस प्रकार का कहावत हम सुनते रहते हैं। चलिए, तो पटना में गोलघर किस उद्देश्य से बनाया गया था? तो अनाज रखने के लिए। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? बताइए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा अठारह सौ पचासी ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। इकतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सी प्राकृतिक आपदा नहीं है? प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है? तो देख लीजिए, बाढ़ यहाँ पर प्राकृतिक आपदा है, सुनामी प्राकृतिक आपदा है, भूकंप प्राकृतिक आपदा है, लेकिन आतंकवाद है जो मानव जनित आपदा है। आतंकवाद भगवान के द्वारा दिया जाता है नहीं, बल्कि उसके मानव उत्पन्न करता है आतंकवाद को, इसलिए यह मानव जनित आपदा है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि प्राकृतिक आपदा कौन नहीं है, तो आतंकवाद हो जाएगा। बत्तीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा।
चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन, सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? बताइए तैंतीस नंबर, सोलहवीं लोकसभा का चुनाव किस वर्ष हुआ? 2012 में कि 2014 में कि 2013 में कि 2015 में? बताइए बत्तीस का कौन सा जवाब सही होगा? सोलहवीं लोकसभा का चुनाव पूछ रहा है तो सोलहवीं लोकसभा चुनाव 2014 ईस्वी में हुआ था। तैंतीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलहवीं लोकसभा 2014 ईस्वी में, जिस समय नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे 2014 ईस्वी में, उसी को सोलहवीं लोकसभा कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए चौंतीस नंबर, विश्व व्यापार संगठन W T O, W T O का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, आप लोग ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई, यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी? चौंतीस नंबर क्वेश्चन बताइए। तो आप लोग ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में डब्ल्यू टी ओ यानी कि विश्व व्यापार संगठन यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी। चौंतीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट रहते हैं हम साथ साथ आपको बताते चलते हैं। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तुर्की को कि इंग्लैंड को कि इटली को कि फ्रांस को? तो आप लोग ध्यान रखिएगा यूरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है। पैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता है? तो तुर्की को कहा जाता है। छत्तीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नोबेल पुरस्कार से सम्मानित बांग्लादेशी अर्थशास्त्री कौन है? बताइए कौन ऐसे बांग्लादेश के अर्थशास्त्री थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? छत्तीस नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, बताइए। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इसका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, प्रोमो यूनुस। ठीक है, कौन ऐसे बांग्लादेशी अर्थशास्त्री थे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया? तो प्रोमो यूनुस हो जाएगा। छत्तीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? बताइए सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या कितनी है? सैंतीस का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आप लोग ध्यान रखिएगा सोलहवीं लोकसभा में महिला सदस्यों की संख्या इकसठ है। ठीक है, इकसठ महिला सदस्य थी सोलहवीं लोकसभा में। सैंतीस का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन, भारत में कितने राष्ट्रीयकृत बैंक है? बताइए। भारत में राष्ट्रीयकृत बैंक कितने हैं? चौदह है कि बीस है कि उन्नीस है कि सत्ताईस है? अड़तीस नंबर क्वेश्चन, तो आप लोग ध्यान रखिएगा भारत में राष्ट्रीयकृत बैंक की संख्या उन्नीस है। अड़तीस का बी नंबर ऑप्शन सही होगा। भारत में राष्ट्रीयकृत बैंक की संख्या कितना है? उन्नीस है। चलिए अब अब उनचालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित में कौन सा उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है? तो देख लीजिए जाहिर सी बात है सूती वस्त्र कृषि पर आधारित है, चीनी मिल जब तक गन्ना नहीं होगा, ईख नहीं होगा तब तक चीनी नहीं बनेगा, तो यह भी कृषि पर आधारित है। जूट भी कृषि पर आधारित है, लेकिन सीमेंट कृषि पर आधारित नहीं है। इसको कच्चा माल के रूप में चूना पत्थर चाहिए होता है। चूना पत्थर से ही सीमेंट का निर्माण होता है। सीमेंट बनाने के लिए कच्चा माल का प्रयोग चूना पत्थर किया जाता है। यह क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है ज्योग्राफी में, तो ध्यान रखिएगा कौन उद्योग कृषि पर आधारित नहीं है, तो सीमेंट हो जाएगा। चलिए चालीस और सबसे लास्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? बताइए सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? पूर्णिया में कि कोची में कि चेरापूंजी चेरापूंजी में कि मासिन राम में? देखिए यहाँ पर मावसीन राम लिखा गया जो कि मासीन राम होता है, आप लोग ध्यान रखिएगा। तो सर्वाधिक वर्षा मासीन राम में ही होता है, डी नंबर ऑप्शन। ठीक है, सर्वाधिक वर्षा कहाँ होता है? तो मासिन राम में ही होता है पूरे भारत में। आप लोग इस बात को अच्छे तरीके से ध्यान रखिएगा, बहुत बार यह क्वेश्चन पूछा गया है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वाधिक वर्षा मासिन राम में ही होता है। यह मैट्रिक में नहीं बल्कि आगे जाइएगा तो जनरल कंपटीशन में भी आपसे यह वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसलिए आप लोग को यह क्वेश्चन अच्छे तरीके से याद कर लेना चाहिए। तो चलिए कुल मिलाकर के यही चालीस क्वेश्चन था जो कि दो हज़ार उन्नीस के सोशल साइंस के एग्जाम में पूछा गया था। अब आप लोग हमें नीचे कमेंट में बताइए कि यह चालीस में से कितना क्वेश्चन का जवाब आप लोग सही बताए हैं। यदि आप लोग दो हज़ार उन्नीस में परीक्षा देते तो सोशल साइंस में आप लोग का कितना नंबर आता, आप लोग बिल्कुल हमें रियल रियल बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में। और यदि आपको क्लास अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अधिक से अधिक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कर दीजिए। और जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं, पहली बार वीडियो देख रहे थे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले क्लास में, अगले वीडियो में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।